नमश्का बच्चों स्वागे थे आप सभी का आपके अपने उल्लाइन संस्थान परिक्षा प्रस में कैसे हैं सभी और कैसी चले आप सभी के दियारी अभी जब से वीडियो रिक्जाम की देट की बात हुई है एक अचानक से बच्चे ऐसा लग रहा है कि सोता हुआ बच्च परिक्षा होनी है और जब इस परिक्षा के डेट बच्चे 18 जून 19 जून सुन रहे हैं तो आनन फानन में क्या पढ़ें कहां से पढ़ें कैसे पढ़ें और तमाम उनके सामने जो कोशन से वो लेके हमारी सामने फोन कॉल्स की थरूं मैसेज के तो तुरंधी कमेंट की आई है अब उस देट के लिए कैसे हम तैयारी करें कहां से पढ़ें क्या हमारी ले पढ़ना सठीक होगा कि जैसे पिछली बार पेपर पूंचा था वैसे ही पेपर पूंचा जाएगा या फिर कुछ और भी होगा और आपके जो तमाम परिशन है वो मैंने लिख लिया है कि इकल कितने चात्र परिक्षा देंगे तो बच्चों देखो कि मैं आपको पहने भी बताया हो कि फॉर्म की संख्या जो थी वो लगबग 14 लाग थी और पिछली बार 9 लाग बच्चे एक्जाम दिये दे बहुत ज्यादा ना कम होंगे ना ज्यादा होंगे लेकिन लगबग लगब 9 सी 10 लाग बच्चे अभी ब्क्चे क्या करेंगे इस वात का अप समझेगा क्या रहेगा तो क्या रहेगा यह डिपेंट करता है पेपर के लेगल पे और पेपर का लेगल क्या रहेगा यह डिपेंट करता है एजनसी कौन सी है यह आपको पहले भी बता चुता हूं कि अभी हाल ही में जिन परिक्षाओं को अभी कंड़क्ट कराए गए है जैसे लेकपा अगर 18 का पेपर कराई तो ज्यादा चांसे से कि पीटी लेकपार वाली जो एजनसी है उन एजनसी में किसी एजनसी को आपको दिया जाए और पेपर आपके लिए वो बनाएं लेकिन एक बार समझेगा कि यह एक ऐसी एजनसी है जिनके पेपर बनाने का तरीका बहुत बहुत तरीके सब्सक्राइब की सब्सक्राइब टेटी किस धी सुथ और में काथ कली एक विर्च कशन इस वह बघ्र पड़िशान पहले के सहां पहले हैंस। सब्सक्राइं मेंट कि टेच करते केस में। इसमीन क Tipp न को m कोशन उठाए गेते और फिर यहां पर से तो इस बात को समझे किस topic से अधिक प्रशन हो गया ने किसी भी सक्षम की बात करूं किसी भी सक्यों की बात करूं जो टॉपिक होगा वह इस्दम बहुत होगा जी इस में ज्यसे की कुस्ज टॉपिक होती है जिघियोग्राफी हो गय इन्वार्मेंट हो गया, यह हमारे पोर टॉपिक हो गया, फिर हमारे आते हैं, करेंट अफियर्स हो गया, यूपी स्पेसल हो गया, इसके बाद बसता है साइन्स और कम्प्यूटर, तो हर टॉपिक से पिछली बार भी कोशन देखने को मिलेगा, लेकिन अगर मैं जीएस की ब इन दो टॉपिक से होंगे, बाकी मैं आगे भी जीएस की भी स्ट्टिजी अपके आज सेर करता हूँ, इसका जवाब मैंने आपको दे दिया है, जीएस का लेबल क्या रहेगा, जीएस का लेबल बिल्कुल आपके वैसा ही रहेगा, जैसे आपकी परिक्षा में पूछा जा अच्छा पढ़ना पढ़ेगा, अब एक बात और आती है, जो मैं आपसे बोलना हो, पढ़ना पढ़ेगा, क्या आपने पांच साल में कुछ पढ़ा नहीं क्या, आप पांच साल में ऐसा तो नहीं कि अब आप फ्रेशर हो, या हिंदी संभाग में कोई इकाज पूसन आपक तो नया कुछ नहीं पढ़ना है, अब जो करना है, वो आपको क्या करना है, वो आपको प्रेक्टिस करना है, कि अगर मैं बच्चू, वो आपको प्रेक्टिस करना है, तो प्रेक्टिस पे आपको सबसे ज़्यादा दिमार लगाना है, और सबसे बड़ी बात है, प्रेक्ट देखो, सब कुछ क्या होता है, सब कुछ होता है कि कौन से समस्था एक्जाम के पैटन को फॉलो कर पा रही है, और किसकी एनलिसिस बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे समस्था ऐसे भी होती है, तो आपको जो को सॉल्फ करना है वह ऐसे को सॉल्फ करना है कि आपके निगेटिव जो हो वह कम हो उस पे ज्यादा मेहनत करना है क्योंकि 50 परसेंट निगेटिव अच्छे-च्छे बिगाड़ जेती है और जिस प्रकार से लेकपाल का या पीटी की पेपर में आपकी कौनसेट्ट चुए पेपर रखे गए उसमें बच्छों के निगेटिव बहुत होते हैं बहुत ज्यादा निगेटिव मार्किंग होती है और अगर 50 परसेंट वैसे इसमें तो फो वन फो था पर अगर 50 परसें निगेटिव हो जाएगा तो आपका इस पर बहुत तेजी से नीचे आएगा पशली बादी जो कट आफ था वो 300 में से 211 गया था उसका एक कारण निगेटिव मार्किंग ही थी लेकिन अब आप सोचो कि अगर इतना कथिन पेपर था सब लोग बोलने पिशली बार का पेप या फिर वेंट डियाग्राम के कोशन वो तो आसान थे तो कभी भी पेपर में आपके सभी के सभी कोशन तफ नहीं होते हैं और इसका भी एक मॉडूल होता है जो मैं आगे आपको अभी बताता हूं लेकिन उससे पहले हम देख लें यह प्रिविए से पेपर की कुछ एनले की है तीसरा आपका क्या है रेजनिंगे की वर तीन सेक्षन एक्सोंपचास कोशन 200 नंबर का और 50 परसिंट मार्टिंगी आपका एक्जामनेशन पैटर ने और इसमें अगर मैं आपके बात करूं तो जो सिलेवस इसमें डिस्क्लोज नहीं किया है जैसे आप किसी अन बोड के या फिर यूपी ट्रिपल सी के ही अन एक्जाम की सिलेवस को दिखते हो तो वह ओपन करके देता है जिसे पीटी में पर्टिकुलर टॉपिक टॉपिक बता जिए कि इसी टॉपिक से पूंचेंगे बट वीडियो में जब 2018 की बाती तब यह सिलेवस को बहुत आदा डिस् अलग हो बट मैं आपको बोलूगा कि सारी टॉपिक इवेनली डिस्टिब्यूट होंगे सबसे बराबर होंगे कहने का मितलब यह कि अगर हमारे पास टॉटल कितनी टॉपिक है मैं रिजनिंग की बात परूँ टॉटल डिजनिंग में लगभग 23 से 25 टॉपिक है जो पिष् सब्सक्राइब में आपनiau Вамनों अपर सब्सक्राइब कोई घट से पर बनितंस टॉटी से पर थे टिया और मुझ रहेगा वह गया वह गयागी कोश्जा ऑदा इसे प्रिशन आप बोल सकते हो कि दो प्रशन इसे प्रशन आप बोल सकते हो कि दो प्रश्न इच टॉपिक से बनेंगे तो साथे टॉपिक पर आपको प्रैक्टिस करना अनिवाद रहा है अन्य था आप क्या हो जाओगे हो सकता है कि एक्जामिशन में और कॉंप्टीशन बहुत जब दस्तु का कि जो बच्ची पिछली बार रह जाते पो पूरा अपना इस बात दम लगा देंगी कि किसी तरह हमें वीडियो में 2000 में से कोई एक पद अपने नाम पर कर लेना है वन असायद ये मौकर दुबारा मिले ही न तो इसलिए आपको भी वही सोच के मेहनत करना है हिंदी में देखा जाए तो हिंदी में अगर ऐसे देखा जाए तो 35 टॉ अगर देखन हो गया सार लेखन ये जहां से पुछन पूछा गया रवड माला लिंग संदी समाफ कुपसंग पत्य दक्संत अग्वो देशेव देशेव संबन वच्छ समुच्च वादक विश्मयादी बोधक परियार वाची विलोव सब्द यूग में हो गया सब्द पूछे गया थे मतलब हिंदी में अगर टॉपिक से एक दो कोशन पूछा जा सकता है लेकिन एक बात समझना अगर अगर द्यार सब पध्यार सब पूछा तो इसमें पांच कोशन बल्क में पहले ही पूछ लेगा तो बचा कितना 45 कोशन में टॉपिक कितनी बची है हमारे पास लिए पास तॉपिक है तो इस इस आप से अगर देखा जाए तो आठी से पूछन कोशन से किसी से कुछन से हैं बी नहीं बने की दो झोटो होता है एक गुंब से रुखने वाला वो जिवन में कभी नहीं घुला पाओगे और सायथ यह इश्व ने आपको दूसरा मौका दिया है यह दूसरा मौका भी सायथ कभी ना दे तो इतना मैं आपको बोलूगा कि यह सारे टॉपिक यह बढ़ते चलो पढ़े सब हो यह हो सकते हैं एक आट टॉपिक आपका छूट यह साट इब हम कौन से टॉपिक पढ़ें। कौन से टॉपिक ठे सब्सक्राइब बढ़ें होगा कि आता सब्सक्राइब कर दो कि शूटवकार दिते तो तो साथ दिन तो पूरा कंप्रेट नहीं हो पाएगा मुझे से पचास से पच्पन दिन आपको एक्जाम देने के साइद मिले तो पचास से पच्पन दिन में हमें करना क्या है इसलिए टीम परिक्षाप का साथ के लिए हैं इस सब्जेक्ट से लगबख फटी वीडियो यह को चल रही है बहुत बेखनी और यह जो होगा यह इसा बिल्कुल नहीं करेंगे यह ऐसे डेडिकेटिट होगा कि कि आप एक ही जगा सारा कंटेंट पाके और आप उसे बस कीवल देख डालो यह जो 40 वीडियो इस सब्जेक्स होगी मतलब मैं अगर डिस्क्रिब्यूट करूं तो रीजिनिंग का मैं एक अलग सब्जेक्ट दूँगा हिंदी को अलग सब्जेक्ट दूँगा उसके बाद जी यह जिसे जिन्दम अग्रानेस हो गया करेंट अफिएस हो गया इनको अलग देंगे तो जी एस के मतलब 40-40 ऐसे 40-40 आपके क्या हो जाएगे के चालिज हंदी के हो सकता है जीएस के दजबीश वीडियो और बर्जर इस हिसाब से आपको टोटन 150 प्लस 150 प्लस वीडियो और यह वीडियो ऐसा नहीं होगा कि आपको कोई नहीं सिरे से पढ़ाया जाएगा यह रिवीजन वीडियो होगा और यह सबसे बड़ी बात है कि एंसी आर्टी बेस बहुत अच्छा कॉंसेट अपनिकी नहीं के आरी यह तीम परिक्षा प्लस ताकि और खासकर यह एंसी आर्टी जो मैं कॉंसे बता रहा हूं यह आपकी जीए स्रक्शन में क्योंकि वहां से आपके प्रश्र बन रहे हैं अब हम इसे कराएंगी कैसे मैं को थोड़ा सा बता दूं जैसे अगर मैं पुरा हिस्ट्री में अगर मैं टॉपिक ले लूँ देली सर्टनत तो जितना भी प्लास 10 के 11 के 12 के NCRT में है उनसे सारे फैक्ट को एक जगा क्लेक्ट किया जाएगा उन्हें आपको कुछ ऐसे इंट्रेस्टिंग फैक्ट के हिसाब से वह पूरा डेली सर्टनत आपको 30 मिलेट 35 में एक कुछ रिजीजन के तौर पे कि आप उसे बस एक बार देख लो और उसके साथ में ही ज 150 प्लस ही आपके लगवक PDF रहेंगी इवन यह ज्यादा ही रहेंगी पीडिफ ज्यादा रहेंगी और इसके अतरिक्त हम आपको फ्री टेस्ट यह आपको जो फ्री टेस्ट फुल लेंग्ट आपको 150-150 कोशन का वरना 50-50-50 तीनो सेक्शन का यह आपका परिक्षा-प्रस परिक्षा-प्रस के उसी टेलिग्राम चनल के यह पूरा चराया जाएगा आप लोग इस टिंक के थ्रू टेलिग्राम चनल से जलो जुडो साथ में ही आपको इसके अतरिक्त क्या चाहिए मतलब कि अगर कुछ वैसे तो मैं कुछ छोड़ूंगा नहीं कि आपको मैक्सम सार परिक्षा-प्रस पर आपको लगी मिल जाएंगी तो कहीं आपको लगी मिल जाएंगी वह परिक्षा-प्रस पर आयब भी आपको लगी मिल जाएंगी तो कहीं आप्प वीडियो स interpret करें टेली गाम को की नहीं उपको एक पोर्स मिलेगा वाप पिे वीडियो ही आपको प्रिक्षा-प्रस पर पही वहाँ पको पर पर आपको छाएंगी आपabilite आप दी जाएंगी आप ताक्य वही के वही पर देख लो और अपनी मूर्ण बना लो और आगे क्या हो जाओ आगे के तरफ बढ़ जाओ तक्राइए तो यह कुंत रिवीजन हैं एक रिवीजन की तरच पर हम लो चला को किसके तरच पर पर चलाएंगे चोटा सा जो कुछ होता है उसमें क्या होगा एक सुपचास प्राइज पीडियों और इसमें क्या होंगे टेस्नी जब तक आपकी एक्जामनी हो जाएगे हर संडे को करेंगे क्लियर है बात को तो यहां से आपको बहुत ज़्यादा मदद मिल जाएगी इसके इत्रति यह कोई भी कोशन हो तो आपके लिए है यह आपकी तैयारी में और भी बहुत ही बहुत देडिकेटेड हम लेके चलेंगे एक बात और जिनको कीवल तफरी कटनी होगी बच् चलाने वाले और यह बिल्कुल मैं नहीं पसंद करूँगा कि कोई बच्चा यहां पर आयो तफरी काटके यहां पर तफरी का उसे तुरंदी निकाल जाएगा बहन कर दिया जाएगा यह ब्लॉग भी कर दिया जाएगा मैं बहुत लिए बोलों जिसे पढ़ना होगा सेलेक अगर यह मेरे दोरा जो प्रयास है आपको पसंद आता है तो एक वीडियो पर थमसाप अवश्य करिएगा ताकि मुझे समझ में या कमेंट में जरू लिखीगा ताकि समझ में कि आप इस वीडियो को देखने के बाद मुझसे एग्री है या नहीं है चुले फिर मिलते हैं बहुत बहुत दने बास अभी का बहुत बहुत आपार